प्यार वो एहसास है, जो हर किसी को नहीं होता. प्यार वो महसूस है, जिसके अंदर खो जाने का दिल करता है. यही एक एहसास मैं आपको बताना चाहता हूँ. शाम का समय था. मैं अपने दोस्त का इंतजार कर रहा था, स्टेशन के बाहर. हम लोगों का बाहर कहीं घूमने जाने का प्लान था और मैं जल्दी पहुँच गया था. कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं. मैं स्टेशन के पास जाके बैठ गया, तभी कुछ ऐसा हुआ कि मेरी जिन्दगी एक अलग मोड लेने वाली थी. स्टेशन की तरफ मैं देख रहा था कि मेरा दोस्त आया की नहीं, तभी अचानक से मेरी नजर एक लड़की पर पड़ी. वो जो वक्त था, मैं पूरी तरह कुछ तेर के लिए थमसा गया था. मैं सब भूल गया था कि मैं कहा हूँ, क्यों हूँ? बस मेरी आखें उस लड़की की तरफ से हट ही नहीं रही थी और इस तरह से मैं उसे देखता ही जा रहा था. उसका मासूम चहरा, उसकी छोटी-छोटी आखें, उसके मासूम से चहरे पे वो मासूम सी उसकी हंसी जैसे मानो कोई परी हो वो. उसे देख पहली नजर में मानो दिल को कुछ होने लगा था. क्या वो प्यार था? मुझे नहीं पता, बस दिल बोल रहा था कि मेरा दोस्त कुछ तेरबाद आए या ये वक्त रुक जाए. मुझे उसका नाम जाना था. उसके बारे में बहुत कुछ पता करने को दिल कर रहा था लेकिन कैसे करू ये समझ ही नहीं आ रहा था. जब कुछ समझ नहीं आया तब मैंने बस भगवान से प्रार्थना की कि मुझे ये लड़की मेरी जिंदगी में चाहिए. वो जा रही थी. मेरी आखों से दूर, मुझे रोकना था उसे. उससे बाते करनी थी. उससे दोस्ती करनी थी और उसे अपने दिल की बात बतानी थी. लेकिन कैसे? यही सवाल बस बार-बार मेरे मन में आ रहा था और मुझे बेचैन किये जा रहा था. मैंने फिर सोच लिया कि मेरी आखों से दूर होने से पहले मुझे इसका नाम पता चल जाए तो मैं इससे अपना बनूँगा और शायद भगवान ने ही उसे भीजा होगा मेरे लिए, ये मैं समझूँगा. तब ही भगवान ने चमतकार कर दिया. पीछे से आवाज आई, प्रिया, मैं यहाँ हूँ. फिर वो पीछे देखी तो मैंने देखा वहाँ से एक लड़की आवाज दी और वो उसके पास चली गई. तब ही मैं समझा कि उस लड़की का नाम प्रिया था. मैं खुश हो गया और उस लड़की को मन किया जाके धन्यवाद बोल दूँ क्योंकि उसी के वज़े से मुझे उसका नाम पता चला. बस तभी मैंने ठान ली अब उसे अपना बनाना है, उसे अपनी जिंदगी में लाना है. फिर तभी मैं उसके पीछे जाने लगा कि अचानक ही पीछे से एक हाथ आया. पीछे देखा तो दोस्त आ गया था. अब मैं क्या करूं समझ नहीं आ रहा था. मैं क्या बोलू उससे? कैसे मना करूं उससे? कैसे जाओ मैं उसके पीछे? मैं इसी सोच में लगा रहा तब तक वो मेरी आखों से दूर जा चुकी थी दिल मानो रोने लगा था और तभी मानो ऐसा लगा कि जैसे सब कुछ एक सपना सा था बस और आखें खुल गई तो सपना तूट गया मैं वहां से चला तो गया अपने दोस्त के साथ लेकिन पूरी रास्ते बस उसी के बारे में सोचता रहा मानो मेरा दिल अब उसके ख्याल से निकलने को तयार ही नहीं था दूसरे दिन मैं कॉलेज के लिए तयार हो गया और मैं कॉलेज पहुँचा और बेंच पे जाके बैठ गया तभी दोस्त ने बुलाया और कहा देख हमारे कॉलेज में एक नई लड़की आई है मेरा मन अभी भी बस उसी के ख्यालों में डूबा हुआ था आखों से उसका चेहरा मानो हट ही नहीं रहा था वो बार-बार मुझे आवाज दिये जा रही थी तभी मुझे गुसा आया और पीछे उससे बोलने जाही रहा था कि मैं रुकसा गया मेरी नजर मानो फिर से एक बार सपनों में चली गई मैंने देखा कि वही थी मानो जैसे मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा मैं खुद को रोख ही नहीं पा रहा था और मेरे समझ में ही नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ क्या बोलता मैं बस जाके अपने दोस्त के गले लग गया और हसने लगा तभी पता चला कि वही वह नई लड़की थी जो कॉलेज में आज पहला दिन आई थी मैं तो मानो हवा में उड़ने लगा फिर मैंने एक दिन अपने दोस्त को बताया कि ऐसा ऐसा है उसने कहा जाके बोल दे उसे अपने दिल की बात लेकिन मैं डरता था कि वो क्या कहेगी, क्या लगेगा उसे यही सोच के मैं हमेशा रुक जाता था मैं सोचने लगता था कि कहीं वो मेरी बातें सुन के मुझसे दूर न हो जाए मैं उससे दूर नहीं होना चाहता था मुझे ये एहसास हो गया था कि शायद वो भी मुझे पसंद करती थी लेकिन वो कभी कुछ नहीं कहती थी उससे लगता कि मेरे मन में उसके लिए कुछ नहीं है लेकिन वो क्या जाने कि उसे पहली नजर में देखके ही मैंने उसे अपना दिल दे चुका था दिन बीटते गए हम लोग एक अच्छे दोस्त की तरह साथ रहते और बाते करते थे लेकिन न कभी मुझे हिम्मत हुई उससे कुछ भी कहने की, नहीं उसे वक्त बीट गया और इस तरह हम लोग की पढ़ाई पूरी हो गई लेकिन मेरे दिल में उसके लिए अभी भी पहला और आखरी प्यार था और शायद उसके लिए भी और इस तरह से, हमें सबको अलग-अलग कंपनी में जॉब लग गई थी तभी बस एक दिन मैंने सोच लिया कि अब बस, मैं उससे कल जाके दिल की बात बता दूँगा मैं अगले दिन सुबह उठा और मैंने उसे फोन किया और उससे कहा कि मुझे मिलना है उससे उसने मिलने के लिए हा कर दिया और इस बात से मुझे बहुत हुशी मिली हम लोग ने एक समय निर्धारित किया था और मैं समय से पहले वहां उसका इंतजार कर रहा था तभी मेरी नजर उस पे पड़ी वही कपड़े, वही बैग वही छोटी-छोटी आखें और चेहरे पे वही प्यारी सी मुस्कान मानो ऐसा लग रहा था कि वही पहला दिन हो जब मैंने उसे पहली बार देखा था वो धीरे-धीरे आ रही थी मैं तो बस उसे देखता ही जा रहा था फिर वो पास आती है फिर वो मेरे सामने बैठ जाती है तभी बस मैंने उससे कहा कि मुझे कुछ कहना है उससे फिर तभी उसने भी कह दिया कि मुझे भी कुछ कहना है तुम्हे मैं खुश हो गया मुझे लगा कि आज वो भी अपने दिल की बात बोल देगी फिर मैंने उससे कहा तुम पहले बोल दो उसने तो पहले मना किया पहले बोलने से लेकिन मैंने ही जिद कर दी कि पहले तुम बोलो और वो बोलने जा रही थी मानू मेरी सांसे रुक गई थी उसकी बातें सुनने के लिए सब कुछ थमसा गया बस ऐसा लगा मैं और वो और कुछ नहीं है आसपास फिर उसने अपने बैग से एक कार्ड निकाला और दिया मुझे वो जो पल था वही पहला पल जब मुझे लगा कि मेरा सपना था और सपना तूट गया उस कार्ड में उसकी शादी का आमंतरन था बस फिर क्या सब कुछ वही रुक गया शायद मैंने बहुत देर कर दी उससे अपनी दिल की बात बताने में शायद बहुत-बहुत देर फिर उसने मुझसे पूछा कि तुम क्या कहना चाहते थे मैं क्या कहता तब बात बदल दी और वो चली गई और मैं वही बैठे रह गया मुझे उसे अपना बनाने का बस एक सपना ही था शायद जो एक समय पर आके तूट गया वो आज का दिन और पहला दिन मानो क्यों आया था मेरी जिन्दगी में अब तक ये बात समझ नहीं आई पहला दिन भी एक सपने की तरह आया और कुछ देर बात तूट गया और ये आज का पल जो फिर से एक सपना बन कर पल में तूट गया इसलिए दोस्तों कभी भी अपनी दिल की बात बताने में देर ना करो वरना इतना देर हो जाता है कि अपने प्यार को बस सपने में ही अपना बनाना पड़ जाता है